चाहरसिय समाज ने पान तरीबा गौरी शंकर मंदिर में नाक पंचमी पर एवं चाहरसिय दिवस मनाया। नाग पंचमी पर चौरसिया समाज में पान की खेती करने वाले क्रशक पान बरेजों में नाग बेली की पूचा करते हैं। इसी परंपरा का निर्वा करते हुए चौरसिय समाज के लोगों नाग पंचमी एवं चौरसिय दिवस के अफसर पर भगवान शिव के पूजन के साथ साथ नाग देवता का पूजन भी किया। पान दरी पैसित भगवान गौरी शंकर मंदेर ट्रस्ट में शौरसिय समाज नव्यूवक मंडल, महिला मंडल एवं पान व्यपारी संग के सबी सदस्तियों नाग देवता की पूजा एवं आरती कर प्रसार वितरत किया। आज भगवान गौरी संकर मंदेर पान दरी बाव में पूजन किया गया है, आज चौरसिया देवास, हमारे चौरसिय समाज के लिए, आज के सबसे महत पूजन नाग पच्चमी का माना जाता है, नाग देवता की पूजा अर्चन सभी लोगों ने किया। इस मौकी पर बड़ी संख्या में चौरसिय समाज की लोग मौजूद रहे। नाग पच्चमी के अफसर पर कजरवारा में दंगल का आयूचन हुआ, अखाडे में उतरे पहलवानों ने हुब जोर आजमाईश करते हुए कुष्टी के दाव पेज दिखाए। आयूचकोनी बताया कि नाग पच्चमी पर दंगल का आयूचन करने की परमपरा कई वर्षों से चली आ रही है और इसी कड़ी में इस बार भी दंगल का आयूचन किया खेया। इसका मकसद कुष्टी कला को बढ़ावा देना है ताकि भारत की ये कला जीवित रह सके और युवावर्ग इसमें रूची लेकर इस कला के जरीए देश का नाम रोशन कर सके वहीं दंगल के समापन पर विजयताओं को प्रुस्कार प्रदान किये कए। पढ़ते हैं तो जवलपूर और जोलपूर के आसपास की जिलों में चाहे वो सिवनी हो छिंदबड़ा हो बाला काट हो मदबरेस के आने जिलों में आज से लागपजी पूजा के उपरान दंगल का प्रानम होना बताए जाता है और यह परंपरा बरसों से चली आ रही है औ और आज ही से नए बच्चे जो पहलवानी में उतरते हैं जो यहां बच्चे कुस्ती खेल लाए हैं यह आके जाके हमारे देश के भवे से बनीगे हैं पहलवानों को इससे सील्ड कप और नगज रासी का पूसकार भी उनको प्रदान किया जाता है उनके द्वारा वही घाना खमरिया में भी नाक पंचमी के मौके पर कुष्टी कायोजन किया गया जिसमें पचास से ज़्यादा पहलवान शामिल हुए वही प्रत्यूगिता में बहतर प्रदरशन करने वाले पहलवानों को प्रुसक्रत भी किया गया जाम घाना समर्या में विगत 24 वर्षों के लगातार हमारे द्वारा प्रदरशन किया जाता है और बच्चों को पहलवानों को प्रुस्टान करने के लिए हम अपनी ओर से भरकूर इनान परदान करते हैं और उनका होस्ना बराते हैं ताकि वो जबल्बुन के जावी नहीं राजिस्तर ही नहीं बर्दरशन करते हैं प्रदरशन करते हैं और हमारे जंगल में शैकों खुष्टिया होती हैं और दूर जूरे में आसपास से पहलवाने हां पर उपसुत होगे अपना कला का प्रदर्शन करते हैं इनाम जीतते हैं 9 अगस्त की तारीक भारती स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में स्वर्ण अक्रों से आंकेत हैं 9 अगस्त 1942 को महत्मा कांधी ने देशवासियों को करो या मरो का नारा दिया था और अंग्रेजी हुकूमत की जड़ों को हिला कर लग दिया था कांग्रेस कारेकरता 9 अगस्त को अगस्त करांती दिवस के रूप में बनाते हैं चबलपुर में अगर कांग्रेस कमीटी के अहवान पर कारेकरताओं ने शहेद इसमारक मैदान से तिलक भूमी की तलाईया होते हुए गांधी भवन तक वाहन ब्रैली निकाली अगस्त करांधी अमर रहे अमर रहे अमर रहे अमर रहे अंगे मात्रव राश्ट पिता महत्मा गानी ने आजादी को लेके चिंते तें कि उनने ये तक कह दिया कि करो या मरो और आज का दिन इस देश के लिए सबसे महत्मूर दिन होता है कि आज के ही दिन ये संकल पिलिया था कि अंग्रे जो भारत छोड़ो करो या मरो डू एंड आई ये स्लोगन महत्मा गांधी जी ने दिया था आज के दिन आजादी के उन तमाम मतवालों को हम सरद्धन जली अर्पित करते हैं और देश की आजादी अच्छों रही आए इसके लिए संकल पिलिते हैं गांधी भवन पहुँचका रैली सभा में तब दील हो गई जहां कॉंग्रिस कारेकरताओं ने सौतंदृता संग्राम के अमर बरीदानियों का पूरने स्मरन कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किये महापौर्ट जगत बहादुर सिंग अन्नू अपने कारेकाल के दो वर्ष पूरने के बाद मीडिया से मुखातिब हुए उन्होंने बताया कि दो वर्षों में विकास के कई कारे कराये गए हैं पतीद पावनी मान नर्मदा में मिलने वाले आठ नालो पर स्टिपी प्लांट लगाए जा चुकी है घर घर नर्मदा जल पहुचाने के लिए 311 करोड की योजना शुरू हो चुकी है स्वच्चिता की शेतर में भी बड़े कारे कराये जा रहे है सीवर लाइन के शेश बचे हुए कारे के लिए 1000 करोड रुपे की योजना का डी पियार बनगर तयार है अधुसन रशना के कार प्रचलन में है और बारिश के थमते ही सड़ा सुधार के काम प्रारंब किये जाएंगे दो वर्षों में हम लोगों ने जो कहा वो किया और दिश्चित तोर पर जो आगे कहेंगे उसको करेंगे हम लोगों का मान रवदा में गंदे नाले मिलने वाला संकल पर भी पूरा हुआ अब साफ पानी मान रवदा में जाता है हम लोगों ने 303 करोर से जादा की राशी की सड़क और नालियों को निर्मार किया अदोसंदशना को पैसा खर्च किया हम लोगों ने 311 करोर से हर घर 90 जल पहुचाने का काम शुरू कर दिया और इसके पहले हम लोगोंने 50 करोड सी जादा की राशी के इस बार जल पर काम किया जिससे जल संकड बहुत मात्रा में रहत मिली हमको जल प्लावन पे हम लोगों ने बहुत काम किया चाहे सुच्चता सफाई की बात हो चाहे सुच्चता की रेटिंग की बात हो चाहे सुच्चता की रेंकिंग की बात हो बहुत पहले से सुधार हुआ हम लोगों ने अतिकरमन भी थे तो उसको तोड़े हम लोग एर कॉलिटी इंडेक्स में हम लोग को सौ में से सौ अंक केंदर सरकार ने दिये हैं जो सिर्फ छे शेरों को पूरे देश में दी और मद्द पदेश का हम लोग एक लौता शेहर हैं विकास के नाम पर हर पहलू पर कोई भी ऐसा पहलू नहीं है जो हम लोगों ने छोड़ा हो दो वर्षों में एतिहासिक रूप से जवलपूर शेहर में काम हुए हैं और अगले आने वाले तीन वर्षों में हमारा शेहर विक्सित होगा इंदौर भोपाल से रेस में आगे दोड़ेगा और महानगर बनेगा इस जोरान विधायक अजय विश्वनोई, विधायक अभिलाश पांडे और पूर्वमंत्री अंचल सोन कर भाजबा नगर अध्धक्ष प्रभात साहू एवं मेर इन काउंसिल के सदसे मौजूद रहे शेहर स्वच्छता की दिशा में लगतार आगे बढ़ रहा है इसे कट में रानिताल शमशान खाट के पास 120 चन कचरे की शमतावाला गार्बिस ट्रांसफर स्टेशन का लोकारपन महापौर एवं शीतरी विधायक द्वारा किया किया विवेकानन वार्ड में अस्थित इस प्लांट में 6 कॉमपेक्टर लगे हैं जो 10 वार्डों से आने वाले कच्रे को कॉमपेक्ट करेंगे करीब 9 करोड की लागत से बना यह प्लांट स्वच्छता की दिशा में महात्वकूर साबित होगा महापोर्ट जगत बहादूर सिंग अन्नु ने बताया कि यह तीसरा प्लांट है और कुल 8 प्लांट बनेंगे जबलपूर को स्वख्ष बनाने की तरफ एक बढ़ादूर से पहले तो मैं नगर निगम को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि आप सब ने जबलपूर को स्वख्ष बनाने की तरफ एक बड़ा कदम उठाया है हम लोगों ने आज 120 टन कचरे की क्यापिसिटी का गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन का लोकार पड़ किया 9 करोर की राशी से रानी ताल शम्शान घाट के बाजू में एक हम लोगों ने गार्बेज इस्टेशन बनाया है जिसमें हम लोगों ने छे बड़े बड़े कंपैक्टर्स लगाए हैं जिसमें कचरा आकर हर कंपैक्टर में 20 टन का कचरा कंपैक्ट होके एक कंटेनर में रखा जा सकता है और फिर वो कचरा उठकर कठोंदा जाएगा जहां पर उस कचरे से बिजली बनती है जो आज ये लोकारपित हुआ है ये जबलपुर शेहर की सच्चता के और विकास के लिए एक मील का पत्तर साबित होगा इस दोरान भाजपा पारशित गण इवं शेत्री विधाया का भिलाश पांडे भी कारिक्रम में मौजूद रहे कुदवारी शेत्र के एक पटवारी की साथ मारपीट होने की घटना सामने आई है जसके बाद पटवारी संगठन ने लामबंध होकर विरूद प्रदर्शन किया और कलेक्टर से मुलाकात कर कर्मचारियों की सुरक्षा की गुहार लगाई पटवारी प्रवीन सिंग ने बताया कि कुदवारी शेत्र की एक सीलिंग की जमीन के मामले से संबंधित जाच के नर्देश पनागर के शेत्री विधायक द्वारा दिये गए थे लेकिन उसकी जाच से वो आसंतुष्ट हो गए एवं उसके साथ मार बीट कराई गई है शिकायट प्रस्तुत कर जाच करने के लिए कहा गया था तो तैसिल्दर मौदय ने हमें निर्देशित किया था कि तो मौके पे जाके और जो मौका की स्थिती है वो आउगत कराओ त्रतिवेजन बना के पंचनामा बना के लगए मैं पांच तारिक को गया और एक साथी पड़वारी हमारे और थे वो भी गया नरेन जी और हम दोनों तो ने वहां मौके में जो देखा और लोगों से पुछ ताच की तो जो घर थे उनका लिखा जो दस्तवेज लोगों ने दिया मागा दिया वो दस्तवेज लगा कि पंचनामा बना के और तैसिल्दर साब को रिपोर्ट सम्मिट किया तो उन्हों ने विदायक जी बोले कि क काँ पी मेरे को भी चाहिए रिपोर्ट लें तो मैं गया था मेरे पास प्रीडियाफ थी उसकी तो वहीं उनीक आफिस में उसकी प्रिंट निकल वाए और फिर दिखाया तो ने बोला कि इसके खिलाब कुछ इसके खिलाब तुमने क्यों नहीं लिखा मैंने बोला था कि मतल गाली दी और फिर बोले तुम्हारा ट्रांसफर कुंडम कर देंगे लग ठीक है कुंडम चला जाओंगा सर जैसा आप कादेश होगा तो फिर उसके बाद बोले कुंडम तो बाद में जाओगे पहले तो हम पीतेंगे तुमको और पिर जो वहां लड़के थे आफिस में तो उनसे बोला इस गाली देखते बोला इसको पीतो तो उन्होंने फिर हमें मारा और फिस ने और फिर बाद में उनका जो सुरक्षा करमी था वहां से बाहर निकाल दिया तुम जाओ इस फेड़के कि विधान सभा एक सो एक पनागर जिला जवल को क्या नमें विधायक जी निदुति आरे जिस तरह कि आपके साथ जो मार पीट गई गेंगे ये गलत है किसी भी मतलब कर्मचारी अदिकारी को मतलब के साथ ऐसा बहुत नहीं करना चाहिए नहीं किसी के साथ वहीं इस मामले में कलेक्टर दीपक सकसेना ने पटवारियों को चितकारवाही का अश्वासन दिया है है और जिस तरह की बात कही गई है कि मार पीट हुई है, कुछ गाली कलोज हुआ है, कुछ उस तरह का हुआ है, उस तरह का जो investigation जो है, वो police agency जो है, वही कर सकती है इसको. पटवारी घवराय हुए भी नहीं करें है था आज़ी नहीं मैंने इसलिए उनको बताया, कि उनको घवड़ानी के आवशक्ता नहीं है यदि किसी भी सरकारी कर्मचारी के साथ किसी तरह का कोई अबद्राजर्ण होता है कोई मार्पीट होती है तो उनको जो भी लीगल फोरम है उस पर उनको कंप्लेंट करना चाहिए उसके लिए उनके प्राप्सकुरा सरक्षण है प्राइम आफेसी जो मुझे जानकारी दी गई है वो ये दी गई है कि कुछ मारा पीटी होई है कुछ अबद्राजर होगा है ऐसी इस्तिति में इस तरह की जो कारवाई है वो पुलिस की एजनसी के दवारा होती है उसमें जरूरी है कि प्रात्विक सूशना जो थाने पे पटवारी संगठन ने कारवाही ना होने पर हरताल करने और सामोहिक इस्टफा देने की भी चेतावनी दी है टेलीकॉम फैक्टरी की जमीन को लेकर अतिरिक्ति करेक्टर द्वारा पारित आदेश को फैक्टरी प्रबंधन के द्वारा हाई कोट में चनौती दी गई है वहीं इस मामले को लेकर नागरी को पभोकता मागदर्शक मंच ने भी एक हस्तशे प्याची का हाई कोट में दायर की है जिसमें बताया गया है कि फैक्टरी प्रबंधन जमीन को बेचना चाहता है ऐसी जानकारी प्राप्त हुई है लेकिन उस जमीन पर लगभग 20,000 पेड लगी है जो शहर के लिए ऑक्सिजन टैंक कहलाते हैं यदि इस भूमी को बेच दिया जाएगा तो यहां की हर्याली भी नश्ट हो सकती है और बड़े पेमाने पर पेड़ों की कटाई होने से परियावरण को भी शती पहुँचेगी पूर्ब में राजस शाषन ने लगभग 20 एकड भूमी शाषन के नाम पर घोशित कर दी गई उसके विरोध में टेलिकॉम की जो कंपनी है उन्होंने एक हाई कोट में याचिका लगाई थी कि यह भूमी हमारी है और यह राजस शाषन की नहीं हो सकती क्योंकि सेंट्रल गवर्मेंट ने जमीन हमें दी है उसी हाई कोट में जो याची का है उसमें एक हमने इंटरवीन करके नागे उक्ता मंचने एक याची का लगाई है और हमने उसमें यहीं मांग करी है कि यह जो शहर के बीच में एक ऑक्सिजन टैंक का निर्मान हो चुका है लगबग 20,000 के जो पेड यहां पर हैं वे नहीं कट चाहिए और इस भूमी में वन ही रहने देना चाहिए किसी भी प्रकार की वेवसाइक गतिविदी कमर्शल गतिविदी यहां पर अलाव नहीं होनी चाहिए क्योंकि शहर के बीच में अगर यहां पर फिर कांक्रेट का कंप्लेक्स बनेगा तो कही न कहीं परेवरन को भी कर रहा है हाली में सदर में इस तीट एक कपड़ा शोरूम से इस गिरों ने कपड़ों की चोरी की वारदात को अंजाम दिया इस मामले की भंख शोरूम संचालकों को तब लगी जब उन्होंने स्टॉक चेकिंग की इसके बाद शोरूम शोरूम में लगे CC TV वीडियो के फो शोरूम संचालिका ने जानकारी देते हुए ये भी बताया कि शोरूम में महिलाओं का ये गिरो कपड़े खरीदने की बहाने आया था और उनकी अनुपस्तिती में दुकान में काम करने वाले स्टाफ ने उन्हें कपड़े दिखाए इस पीच महिलाओं ने शोरूम से उस ट्राइप के लेडी से आई थी पहले दो आई फिर दो आई फिर दो इकट्टी आई तो मतब छे लोग आये थे अंदर वो मैंने कैमरे पे देखा जब मुझे मेरा स्टॉक नहीं मिल रहा था जब मैंने स्टॉक टैली किया तो मेरा न्यू स्टॉक जो भी आया था वो प पता चला कि उस दिन जो पांच तारीक को लोग आये थे यहां से चोरी हुई है नबे से एक लग के कपड़े लेके गए है क्योंकि उन्होंने बोला कि तीन से चार हज़ार की रिंज दिखा दीजे और एक लीडी आके कोने कोने पे चाके उसने कपड़े खटी किये कुछ न करने वाली महिलाओं ने शातिराना अंदाज में इस वारदात को अंजाम दिया है और कैंट पुलिस इस घटना की जाच में जुड़ गई है नाग पंचमी के मौके पर वनविभाग के अमले ने सपेरों के चंगुल से दो दरजन से ज़्यादा सर्पों को मुक्त करा कर उन आमानवे वहवार को रोकने के लिए विभाग के अमले तौरा लगतार सर्पों को रेस्क्यू करने का भियान चलाया जा रहा है इसके तहर पचास से ज़्यादा सापों को मुक्त करा कर उनका विटनरी अस्पताल में लाज करवाया गया और उन्हें जंगल में सुरक्षित छोड़ने की कारवाही जारी है पर उन्हें बचाने और उनके प्रकृतिक आवास जंगल में छोड़ने का दावा किया चा रहा है लेकिन जिल लोगों के चंगुल से सर्पों को मुक्त कराया गया उनके विरुद किसी तरह की कारवाही ना करना अपने आप में वन विभाग की कारे प्रणाली पर चिन्न लगा रहा है वन अथी दियम के अनुसार किसी भी मूक वन प्राणी को पकड़ना और उसे बंधक बनाकर उसका प्रदर्शन करना सख्त अपराध है लेकिन पर्व और तयोहार के नाम पर सर्पों का प्रदर्शन देखने को मिल जाता है इसके बाउचूद सर्पों क प्रदर्शन करने वाले लोगों के वुरुद कारवाही ना होना लोगों की समझ से परे है नाक पंचमी के अफसर पर अख्खाडों के प्रदर्शन की परंपरा है इसनी मेन महुल just forgot के पोशल का प्रदर्शन किया along रबज मंदिर तक पदयात्रा निकाली गई रास्ते बर आज नाक पंचली के अवसर पर प्रती वर्स की अनुसार इस वर्स भी स्री राम प्रसाद उस्ताद अख़डा नय मुहला के द्वारा आज आज हमने इसको रोक के रखा है और आने वाले समय में हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि इस कला को हम समाप्त होने नहीं देंगे जो हमारे पूरवजों की कला है और हम लगातार ही ऐसे ही आयोजन हर नाक पंचिमे में करते आएंगे अखाड़े से जोड़े लोगों ने बताया कि पारमपारिक भारती कुष्टी कला को जीवित रखने का उनका प्रयास लगतार जारी है जिवां को वियायाम के ज़रिये निरोगी रहने की प्रेड़ना देना ही उनका मकसद है इस स्वतांधिरता दिवस के अवसर पर हर घर तिरंगा भियान चलाया जाना ते है रुधान मेंत्री नरेंद्र मोदी के आभान पर भाजपा कारे करता तो उतसाहित हैं ही साथ ही प्रत्यक वेक्ति से अपील की जा रही है कि अपने घर पर तिरंगा फैरा कर उसके साथ अपनी सेलफी सोशल मीडिया पर अपलूड करें प्रदेशी सरकार भी सायजन को बड़ा उत्सव बनाने की कोशिश कर रही है जिस देश के अंदर वहाँ के नौजवानों की बीच में वहाँ की जनता की बीच में देश भक्ति का जजबा होगा वो देश प्रगति के रास्ते पर बढ़ने से कोई नहीं रोका जा सकता नगर निगम के द्वारा भी कई आयोजन करने की तयारी है इसमें मूलता यह है कि सहर के जो भी गड़वान नागरेख हैं आम नागरेख हैं वो 9 से 15 के दोरान जो भी सुतंतर संग्राम सेनानी हैं तिरंगा यातराये करें पैदल यातराये करें साइकल, रैली, मेराधन, स्कूलों में प्रत्योगताएं करवाएं तिरंगा के और देजभक्ती के संबंद में सांस्कृतिक कारकरम करवाएं तिरंगा, संगीत आयोजन भी होना है उसमें कैनवास लेखन भी है कि एक विसेश स्थल पे कैनवास पे सभी लोगों से स्लोगन लिखवाएं देजभक्ती के बारे में और 13 से 15 के दोरान हर नागरिक से ये अपील है सरकार की कि सब लोग एक सेलफी जरूर अपलोड करें तिरंगे के साथ आयोजिकों का कहना है कि कारेकरम का मकसद लोगों में राश्ट प्रेम की भावना मजबूत करना है बरेला थाना अंतरगत गौर नदी के कटिया घाट में शुकरवार की सुभार चान कर रही एक महिला पानी के तेज बहाओ में बह गई गई सुचना मिलते ही पुलिस और SDRF की टीम खटनास्थर पर पहुँच गई जिसके बाद पुलिस और SDRF की टीम ने महिला की तलाश शुरू कर दी लेकिन देश शाम तक उसका पता नहीं चल सका बलेला पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया की कटिया खाट में रहने वाले द्वारका श्रिपाल की पतनी वर्षा श्रिपाल सुभालग भग साड़े नौ बज़े स्नान करने कटिया खाट गई थी वहीं किनारे पर बैटकर इसनान कर रही थी तभी पानी के तेज बहाव में बह गई गई पुलिस और SDRF की टीम ने महिला की दलाश शुरू कर दी है कॉंग्रिस देता राजमिश्रा और ककु पंजाबी हत्याकान के दो इनामी आरोपी गरफतार साथ साल सतिफरा तोनों की गरफतारी पर घोशित था इनाम जहाँ जबलपुर के बहुचर्चे तो कॉंग्रिस देता राजमिश्रा और बदमाश ककु पंजाबी दोहरे हत्याकान में दो फरार आरोपी आदेश सोनी और गोरखपुर निवासी विने और फबिन्नु विश्व कर्मा को कोतवाली पुलिस ने गरुवार की रात महराजपुर बाइपास के पास एक धाबे के पास से गरफतार कर लिया दोनों ही 2017 से इस दोहरे हत्याकान को अंचाम देने की बात से फरार थे और दोनों पर 15-15 हजार रुपए का इनाम खोशित था पुलिस ने दोनों आरोपियों को शुकरवार को नियाले में पेश किया जहां से दोनों को तीन दिन की पुलिस रिमांड पर लिया किया है CSP कोतवाली रितेश कुमार शिव ने दोनों आरोपियों की गिरफतार किये जाने और नियाले में पेश कर दोनों को तीन दिनों की पुलिस रिमांड पर लेकर पूश्ताच करने की जानकारी दी है कोटवाली पुलिस ने बताया कि प्रारंभिक पूश्टाच में दोनों आरोपियों ने पुलिस को बताया कि दोनों फरारी के दौरान पिछले साथ साल से अलग-अलग जगा रहे थे और मजदूरी का काम करके अपना गुजर बसर कर रहे थे पुलिस इंसे हत्यकांड की समब में और जानकारी जोटा रही है इनको मामले में गरिफतार कर नैला पेश किया गया है और नैला से तीन दिन का रिमांट प्राप्त किया गया है और अभी इन से पूश्टाच कर विविशना की जा रही है ये दोनों आरोपियों की उपर पंद्रा-पंद्रा हजार रुपए का इनाम गोशित था ख़र तरब है कि जनवरी 2017 को कांग्रिस नेदा राजमिश्रा और कुक्कु पंचाबी की दोहरी हत्या हुई थी वारदात के बाद से ही आदेश सोनी और विने और फबिन्नु विश्व करमा फरार थे तब ही से पुलिस इनकी गिरफतारी के प्रयास कर रही थी हाला कि ये चर्चा है कि दोनों आरोपियों ने नियाले के समक्ष सरेंडर किया है लेकिन पुलिस दोनों की गिरफ़ताली करने का दावा कर रही है